Hello friends, welcome to the my channel. जैसा कि बताया कि ट्रिपल सी का क्लास चल रहा था और बहुत दिन से मैंने video नहीं डाला ट्रिपल सी पे, ठीक है। पाँच क्लास मैंने ले चुका था ट्रिपल सी का, ठीक है, और उसका ये छठवां है, यानी छठवां क्लास है, जिसके अंतर्गत मैं आपको पढ़ाने वाला हूँ application of digital financial service, ठीक है। मैं पढ़ाने वाला हूँ application of digital financial service. अब देखिए, इससे पहले मैंने आपको क्या क्या पढ़ा चुका है, बेसिक, फंडामेंटल, ठीक है, इसके साथ साथ मैंने आपको क्या पढ़ा दिया, लिब्रे राइटर, फिर से ऑपरेटिंग सिस्टम, उसके साथ साथ मैंने डॉस पढ़ा दिया, ठीक है। अगर आप मेरा पिछला video नहीं देखे हैं तो प्लेलिस्ट में ट्रिपल सी को ओपन करके वहाँ से आप video देख सकते हैं, ठीक है। तो आज के नए टॉपिक पे चलते हैं, एप्लीकेशन ऑफ डिजिटल फाइनेंस। अब लिब्रे राइटर के बाद मैं आपको लिब्रे कैल्क और इम्प्रेस बाद में पढ़ाऊंगा, पहले मैं इसको कवर करने वाला हूँ, ठीक है ना। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले अब digital financial service होता क्या है, digital financial service होता क्या है, ठीक है ना। तो वित्तीय सेवाओं का डिजिटल लाभ उठाना, यानी वित्तीय सेवाओं, वित्तीय मीन्स क्या हुआ, फाइनेंस यानी मनी, ठीक है ना, फाइनेंस या मनी, ठीक है, यानी जो हमारे पास होता है का वित्तीय सेवाओं का डिजिटल लाभ उठाना, यानी इंटरनेट के माध्यम से क्या करना, लाभ उठाना ही क्या कहलाता है, digital financial service कहलाता है। या हम उसको एक और भाषा में कह सकते हैं कि हर व्यक्ति के पास डिजिटल सेवाओं को उपलब्ध कराना ही digital financial service कहलाता है। यानी हर एक व्यक्ति के पास डिजिटल सेवाओं को उपलब्ध कराना ही क्या कहलाता है, digital financial service service कहलाता है, ठीक है। देखिए, digital financial service का मत, होता, अ, मतलब होता क्या है, इसका यूज क्यों है। एक व्यक्ति अगर एक बहुत बड़े ब्रांच में, मान लीजिए एस बी आई का कोई ब्रांच है जिसका पूरा स्टेट बैंक ऑफ इंडिया, और एक यहाँ पे एक उसका कस्टमर है, जैसे आप मान लीजिए अपने आप को जोड़ लीजिए कस्टमर है, ठीक है ना। वो क्या किया, खाता खोला, उसकी रेंज आपका 20 किलोमीटर है, तो क्या वो पॉसिबल है कि उसमें पैसा लेन देन या ट्रांजेक्शन करने वो रोज जा सकता है? नहीं जा सकता है, ठीक है ना। तो digital financial service करता क्या है, ठीक, छोटे छोटे एक रिटेलर शॉप होते हैं जैसे स्पाइस मनी, यानी जो आप आधार कार्ड से पैसा निकालते हैं, या आपका वो पी ओ एस डिवाइस होता है जिसके माध्यम से आप पैसा निकालते हैं। अगर आपके घर के पास 1 किलोमीटर, 2 किलोमीटर या आपके 500 मीटर में हो, यानी उस रेंज में, तो क्या आप वहाँ जाकर आप यहाँ नहीं चले जाएंगे जहाँ से आप पैसा निकाल सकते हो? तो आप क्या करते हो, यहाँ पर जाकर आप पैसा आसानी से निकाल सकते हो, ठीक है। तो यही हमारी digital financial service कराती है। और ये सेवा क्या करती है, आपको कम समय और हर एक घर के पास ही इसको उपलब्ध करा देती है, ठीक है। तो ये digital financial service कहलाता है। इसका थोड़ा बताया, इसके मुख्यतः तीन घटक होते हैं, यानी इसके तीन प्रकार होते हैं, इसके घटक होते हैं। पहला डिजिटल ट्रांजैक्शन प्लेटफॉर्म, दूसरा रिटेल एजेंट, तीसरा डिवाइसेस। अब देखिए डिजिटल ट्रांजैक्शन प्लेटफॉर्म क्या होता है, ठीक है ना। अब जो हमारा डिजिटल ट्रांजैक्शन प्लेटफॉर्म होता है, अब देखिए उससे हम करते क्या है, सबसे पहले ये आपको जानना बहुत जरूरी है डिजिटल ट्रांजैक्शन प्लेटफॉर्म होता क्या है, ठीक है ना। तो देखो ये भी एक माध्यम होता है, क्या होता है, एक माध्यम होता है जो किसी भी ग्राहकों को डिवाइस के माध्यम से लेन देन को संभव बनाता है, ठीक है, जो किसी भी ग्राहकों के बीच क्या करता है, लेन देन को संभव बनाता है। इसमें जो हमारा रिटेलर होता है और बैंक होता है, इनके बीच क्या होता है, करार होता है, ठीक है। यानी ये अपने ब्रांच को इसमें हैंडल करने का पूरी परमिशन दे दिए होते हैं, ताकि ये कोई भी इनके पास पैसा निकाले तो पैसा निकाल सकता है, बदले में इनको कुछ कमीशन मिलता है, ठीक है। तो ये हमारे डिजिटल ट्रांजैक्शन प्लेटफॉर्म होते हैं। फिर से रिटेलर एजेंट, अब रिटेलर एजेंट क्या होता है, ये क्या करता है, सारे काम को इलेक्ट्रॉनिक माध्यम से ये पॉसिबल कर सकता है, किसी डिवाइसेस के माध्यम से सारे काम को इलेक्ट्रॉनिक माध्यम से पॉसिबल करता है, ठीक है। और जो उसका लेन देन का ट्रांजैक्शन का हिस्ट्री होती है वो भविष्य में चाहे तो कभी भी देख सकता है, ठीक है। तो रिटेलर एजेंट का क्या काम होता है, ये इलेक्ट्रॉनिक माध्यम से सभी ट्रांजैक्शन को सेव करके रखता है, ठीक है ना। अब फिर से आता है अगला डिवाइसेस। डिवाइसेस मीन्स क्या होते हैं, युक्तियाँ, यानी इसमें कौन से डिवाइसेस के प्रयोग होती है, ठीक है। तो बहुत सारे डिवाइसेस है जिसमें से मुख्य होता है पीओएस, जिसको आप स्वाइप मशीन भी कहते हो, स्वाइप मशीन, जिसके माध्यम से क्या होता है, ट्रांजेक्शन संभव होता है, ठीक है ना। तो I hope आपको यहाँ तक समझ आ गई। ये तीन चीज़ होते हैं जिसके माध्यम से क्या होता है, digital financial service में काम किया जाता है। अब देखिए इसका उद्देश्य क्या होता है, digital financial service का उद्देश्य क्या होता है, ये वित्तीय सेवाओं का लाभ टेक्नोलॉजी द्वारा आसान बनाना होता है, ठीक है ना। यानी ये वित्तीय सेवाओं का लाभ को क्या करता है, टेक्नोलॉजी द्वारा आसान बना देता है। यही digital financial service का मुख्य उद्देश्य है, ठीक है। यहाँ तक आपको समझ आ गया होगा। चलिए नेक्स्ट चलते हैं। अगला क्वेश्चन देखिए बनता है, why saving are needed, why saving are needed, हमारे लिए बचत आवश्यक क्यों है। अगला टॉपिक बनता है, हमारे लिए बचत आवश्यक क्यों है, आखिर बचत हमारे लिए आवश्यक क्यों है। इसमें से examinar क्वेश्चन पूछता है ट्रिपल्स में कि बचत हमारे लिए आवश्यक क्यों है। तो लिखिए you can never expect the unexpected, ठीक है। आप कभी भी आपातकालीन घटना को नहीं जान सकते हो, ठीक है ना। आप कभी आपातकालीन घटना को भांप नहीं सकते हो, कब आपातकालीन घटना आ जाए, कब आपकी एक्सीडेंट हो जाए, कब क्या हो जाए, ठीक, तो ये आप नहीं जानते हो। तो उस समय अगर आप सेविंग नहीं किए रहोगे तो क्या होगा, आपकी मौत भी हो सकती है। अगर सेविंग किए रहोगे तो उससे आपकी क्या हो जाएगी, उसी पैसे से आपकी दवा हो जाएगी, ठीक है। ये सब आपातकालीन सेवा के लिए आपको सेविंग बहुत ही जरूरी होती है। अगला दिया है saving are very necessary for a comfortable retirement, ठीक है ना। देखिए इसका मतलब ये हुआ, बचत हमारे, ठीक है, बहुत ज़रूरी हो जाती है जब हम अपने ऑफिस से रिटायरमेंट लेते हैं, ठीक है, जो जीवन को व्यतीत करने में बहुत ही आसान बना देती है, ठीक है ना, वही हमारी सहारा बनती है। क्या ठिकाना है आपके घर में आपके बच्चे या आपको निकाल दे करते, तो आपका क्या होगा, जो आपका बचत हुआ रहेगा वही बचत आपको क्या करेगी, आपको आगे बढ़ाएगी, ठीक है ना। तो ये चीज़ होता है, ठीक। तीसरा दिया saving are Saving saves future worrying and there are always more important things you immediately want, ठीक है ना। देखिए कल की चिंता का इलाज आज की ही बचत है, ठीक है ना। यानी कल की चिंता आप करोगे उसका इलाज क्या है, आज की बचत है। यानी आज जो आप बचत करोगे उसी से आप कल के बारे में सोच सकते हो, क्योंकि अगर आप आगे नहीं सोचोगे तो आप बचत नहीं करोगे, बचत नहीं करोगे तो आगे घटना घट सकती है जिसे आपातकालीन भी हो सकती है। इन सब की इलाज का एक ही कारण है सेविंग, एक ही रीजन है, आप सेविंग करोगे, सेविंग करोगे तो आगे आप सर्वाइव कर लोगे, आसानी से क्या कर सकते हो, सर्वाइव कर सकते हो, ठीक है ना। नेक्स्ट चलिए, I hope यहाँ तक आपको समझ आ गया होगा। चलिए नेक्स्ट देखते हैं फंड, ठीक है। अगला टॉपिक है फंड, ठीक है। फंड क्या होता है, फंड मीन्स होता है निधि। क्या होता है, निधि। अब ये निधि जो होता है हमारा, ये तीन प्रकार का होता है, इमरजेंसी फंड होता है, फ्यूचर नीड्स होता है और लार्ज एक्सपेंसेस होता है, ठीक। इमरजेंसी मीन्स होता है आपातकालीन फंड, ठीक है। फ्यूचर मीन्स भविष्य की नीड और लार्ज एक्सपेंसेस, ठीक है। देखिए इमरजेंसी फंड क्या हुआ, जैसे इस समय सबसे बड़े एग्जांपल ले लीजिए, इस समय कोरोना काल चल रहा है, ठीक है ना। तो कोरोना काल से क्या हो रहा है, आप देख रहे हो बहुत लोग मर रहे हैं, ठीक, बहुत बेरोजगारी आई है, ठीक है। तो ये क्या है, आपातकालीन घटना, इमरजेंसी घटना है, ठीक है। ये सबके साथ कभी भी हो सकता है, ठीक है ना। तो इसीलिए क्या होता है, ये हमारी बेरोजगारी, बेरोजगारी, ठीक है, फिर से बीमारी या भारी कोई खर्चा, यानी भारी कोई खर्चा पड़ जाए एक बैग, तो वो हमारे सब क्या इमरजेंसी फंड के अंतर्गत आते हैं, ये आपको ध्यान देना। अगला है फ्यूचर नीड्स, यानी भविष्य की चिंताएं, आवश्यकताएं या चिंताएं। अब भविष्य की आवश्यकता क्या है, सपोज that आपकी मैरिज हो गई, यानी शादी हो गई आपकी, ठीक है, आपकी शादी होने के बाद आप गए, ठीक है, आपके बच्चे हुए, अब आप अपने बच्चे के बारे में सोचोगे कि हम जैसे हमारा बच्चा उससे अच्छा बने, वो आगे पढ़ाई करे और आगे निकले, ये सब चीज़ बहुत चीज़ सोचते हैं लोग, ठीक है। तो मान लीजिए आगे उसे पढ़ाने के लिए, मान लीजिए आप वो लंदन आपको भेजना है, तो उसके लिए क्या होगा, पैसा आपको बहुत ज़्यादा ज़रूरत पड़ेगी। तो उसके लिए क्या है, आपको फ्यूचर नीड्स की बहुत ज़्यादा ज़रूरत पड़ेगी, ठीक है, क्योंकि आप अपना फंड इकट्ठा नहीं करोगे तो उसको आगे कैसे भेजोगे। तो यानी ये जो हम शिक्षा के लिए विदेश भेजना या शिक्षा के लिए पढ़ने के लिए बाहर बच्चों को भेजना, ये फ्यूचर नीड्स के अंतर्गत आते हैं, ठीक है ना। अब हुआ लार्ज एक्सपेंसेज। अब देखो लार्ज एक्सपेंसेस में बड़े खर्चे, बड़े खर्चे इंडिया में सबसे ज़्यादा शादी में होते हैं, ठीक है ना। शादी में एक बैग हमारे पास बहुत बड़ा पहाड़ टूट पड़ता है इतने बड़ी खर्चे का, ठीक है ना। तो देखो ये शादी वादी होती है, अब इसको हम कैसे क्या करेंगे, ठीक, जो हमारी शादी वगैरह होती है उसको हम क्या करेंगे, तो ये हमारी सोचने वाली बात है भैया, ये हम करेंगे क्या, शादी में पैसा कहाँ से आएगा। इसके लिए जरूरी है भैया आप थोड़ा थोड़ा पैसा बचाओ और बचा के रखो, ताकि हम शादी में एक दिन इसको यूज आसानी से कर सकते हैं, ठीक है ना। तो ये सब चीज़ें हैं, हम्म, ठीक। तो शादी के लिए पैसे बचाना ही आपका लार्ज एक्सपेंसेज है, ठीक। उसके साथ साथ कभी आपको घर बनवाना हो, ठीक है ना, यानी मैरिड, ठीक है, फिर से होम, घर बनवाने के लिए भी आपको एक मोटी रकम, फिर से कार, बाइक्स, ये सब क्या है, हमारे लार्ज एक्सपेंसेस है। इनके लिए आप पहले से सेविंग करेंगे, यानी आप फंड की इकट्ठा करेंगे फंड को, तभी आप क्या कर सकते हैं, एक लार्ज खर्च आप कर सकते हैं, ठीक है ना। तो I hope आपको ये फंड समझ आ गया। फंड तीन प्रकार के होते हैं, इमरजेंसी, फ्यूचर और लार्ज, ठीक है। अगला देखिए, drawback keeping cash at home. अब देखिए घर में पैसा रखने का घाटा क्या है, यानी ड्रॉबैक मीन्स होता है घाटा, ठीक है ना। अब देखिए पहला लिखा है अनसेफ मेथड। अब ये अनसेफ मेथड क्या होता है, क्या आपका घर में रखा हुआ पैसा सुरक्षित है? अधिकतर लोग कहेंगे हाँ सही है, कोई कहेगा नहीं नहीं सही है, कोई बहुत इसमें जवाब देगा, ठीक है। लेकिन घर में रखा हुआ पैसा सुरक्षित नहीं होता है। क्यों? आप अगर पैसे को कहीं रखे हो, सपोज that आप उसमें सीलन लग गई, ठीक, आग लग गया, जल गया, कुछ भी हो गया, तो क्या वो पैसा आप रिकवर कर पाओगे, पा पाओगे दोबारा? नहीं पा पाओगे ना। तो उसको हम अनसेफ मेथड के अंतर्गत रखते हैं। लेकिन यही पैसा अगर आपने बैंक में रखा, ठीक है ना, अगर यही पैसा आपने कहाँ रखा, बैंक में रखा, तो क्या होगा, ये पैसा आपका हमेशा के लिए सेफ हो जाएगा। अगर आपके घर में आग लगे, कुछ भी लगे, तो आप कभी पैसा निकाल सकते हो। अगर आपका बिहेवियर अच्छा रहेगा तो बैंक आपको क्या करेगा, आपका लोन भी दे, पास कर देगा आपको घर बनवाने के लिए, क्योंकि ये भी तो जरूरत है, ठीक। तो इसलिए ये क्या है, अनसेफ मेथड के अंतर्गत आता है, ठीक है। अगला है लॉस ग्रोथ अपॉर्चुनिटी। घर में रखे पैसे का क्या आपने कभी ये देखा है क्या उसका ग्रोथ होते हुए, ठीक है, नहीं होता है, क्योंकि घर में पैसा रखा हुआ जितना उसका मूल्य रहेगा उतना ही होगा। लेकिन अगर आपने बैंक में पैसा कहीं जमा कर दिया तो क्या होता है, बैंक आपको ब्याज देता है, दो परसेंट तीन परसेंट जितना दे आपके ऊपर डिपेंड करता है कौन सा बैंक है कितना लोन देता है, ठीक। तो क्या होता है, बैंक में रखा पैसा आपको लोन देता है, लेकिन अगर घर में पैसा रखें तो उसकी कोई अपॉर्चुनिटी नहीं है कि वो पैसा ग्रो करेगा या ना करेगा, ठीक है। अगला दिखा है नो क्रेडिट एलिजिबिलिटी। अगर आप बैंक में पैसा नहीं जमा करते हैं तो आप बहुत से लाभ से वंचित रह जाएंगे। पहला तो ये आपका लाभ ये होगा कि बैंक आपको लोन नहीं देगा, ठीक। दूसरा क्या होगा, अगर आपका ये रहेगा तो आपका पैसा बैंक द्वारा, बैंक में रखते तो आपका पैसा सुरक्षित रहता है, बैंक की जिम्मेदारी रहती है कि आपका पैसा हमारे पास सुरक्षित है, ठीक है। लेकिन घर में रखे पैसे की कोई भी एलिजिबिलिटी नहीं होती, कि कोई क्रेडिट नहीं होता आपके पास, क्या पैसा वो सुरक्षित रहेगा क्या नहीं रहेगा, ठीक है। तो ये ड्रॉबैक होता है, ठीक, unsafe matter, lot of growth opportunity और नो क्रेडिट एलिजिबिलिटी, ठीक। नेक्स्ट चलते हैं, वाई बैंक आर नीडेड, हमें बैंक की आवश्यकता क्यों पड़ती है। अगला है वाई बैंक आर नीडेड, ठीक है, हमें बैंक की आवश्यकता क्यों करती है। अब पहले बताइए बैंक क्या होता है। बैंक वह माध्यम होता है जिसके अंतर्गत हम अपने पैसे की सेविंग करते हैं, ठीक है ना, ये होता है। पहला देखिए secure money, earn interest, get loan, ठीक है। हाँ, बैंक की आवश्यकता इसलिए क्योंकि हमारा पैसा क्या होता है, सुरक्षित रहता है, उसके ऊपर ब्याज मिलता है और हमें भविष्य में लोन भी प्राप्त हो सकती है। अगला क्या है, इंक्लूड हैबिट ऑफ सेविंग, ठीक है, इससे आपका आदत जो हैबिट होती है, आपकी आदत थी वो अच्छी हो जाती है, ताकि आप रोज़मर्रा के जीवन से कुछ पैसा निकाल के दस रुपया, बीस रुपया, सौ रुपया, एक हज़ार जितना आपकी है, ठीक है, आप उसको आगे सेव कर सकते हो, यानी सेविंग कर सकते हो, ठीक है। तो ये आपको रोज़मर्रा के जीवन में बहुत ही काम आने वाला है, ये बहुत ही अच्छी आदत बन जाती है एक इंसान के लिए, ठीक है ना। तो ये चीज़ बहुत ही अच्छी है ताकि आप उस निरंतर सीढ़ी पे रहोगे और वो आपकी आदत रहेगी, तो आप हमेशा कुछ ना कुछ सेविंग करोगे जो भविष्य में आपको काम देने ही वाला है, ठीक है। फिर क्या है, remittance using cheque demand draft, ठीक है। आप देखो बैंक में आप पैसा रखते हो, ठीक है, तो उस पैसे को आप कहीं भी पर भी बिना बैंक में गए आप क्या कर सकते हो, किसी को दे सकते हो, ठीक, कहीं भेज सकते हो। वो माध्यम होता है चेक या डिमांड ड्राफ्ट, या इसको बोलते हैं डीडी, डिमांड ड्राफ्ट, ठीक है ना। आप चेक के माध्यम दे सकते हो तो वहाँ जाकर पैसा क्या कर सकता है, निकाल सकता है। जो हमारा डीडी भी होता है वो भी एक चेक ही के माध्यम से होता है, ठीक है, उसमें पैसा हम भर के दे देते हैं और जमा हो जाता है हमारा, ठीक। यानी हम बैंक में अगर खाता खोल दे तो हम पैसा कहीं से भी निकाल सकते हैं और कहीं से भी जमा कर सकते हैं, ठीक है। Avoid risk of chit fund, यानी avoid risk from cheat of chit fund, यानी कोई चिट फंड कंपनियां होती हैं जो वो धोखाधड़ी वाली कंपनियां होती है, उससे क्या करता है ये आपको बचाता है। बैंक क्या करता है, आपको बचाता है। यानी आप बैंक में आपका पैसा रहेगा तो सुरक्षित रहेगा, नहीं तो आप चिट फंड में आप पैसा जमा कर दोगे तो क्या रहेगा, तो वो पैसा आपका सुरक्षित नहीं रहेगा, क्योंकि कब वो कंपनी भाग जाए, कब क्या हो क्या हो जाए, ये भविष्य में आपका कोई नहीं जानता। तो ये चिट फंड का ये लफड़ा है, ठीक है ना। नेक्स्ट चलते हैं अगला। अब देखिए अगला टॉपिक है banking product and type of account and deposited, ठीक है। अब देखिए बैंकिंग प्रोडक्ट, तो बैंकिंग के कौन कौन से प्रोडक्ट होते हैं और टाइप्स ऑफ अकाउंट, अकाउंट के कितने प्रकार के होते हैं और डिपॉजिट्स क्या होते हैं, ठीक है ना। तो देखिए बैंक में तीन प्रकार के अकाउंट खुलते हैं, पहला सेविंग अकाउंट, दूसरा करंट अकाउंट, तीसरा रिकरिंग अकाउंट, ठीक है, जिसको हम बोलते हैं बचत खाता, चालू खाता और एक होता है हमारा आवर्ती खाता, आवर्ती खाता, ठीक है ना। ये हमारे तीन प्रकार के क्या होते हैं, अकाउंट्स होते हैं। अब देखिए जो सेविंग अकाउंट होता है, बैंक में आप जब अकाउंट खोलते हो तो देखिए इसमें आप अकाउंट खोल लोगे तो क्या करोगे, आप उसमें पैसा जमा करोगे, ठीक है, आप उसमें पैसा जमा करोगे तो वो पैसा क्या होगा, उस पैसे पे आपको कुछ ना कुछ ब्याज मिलेगा। जितना ब्याज मिले वो बैंक के ऊपर डिपेंड करता है। आपको सेविंग अकाउंट तभी खोलना चाहिए जब आप पैसा कुछ समय के लिए छोड़ना चाहो, उससे बार बार पैसा नहीं निकालना चाहिए, जिससे क्या होता है बैंक डिस्टर्बेंस के कारण आपका कुछ पैसा कटने लगता है, ठीक है ना। तो सेविंग अकाउंट खोल के आप कुछ पैसा उसमें हमेशा के लिए छोड़ दो, कुछ ना कुछ ब्याज उसको मिलते रहेगा आपको, ठीक है। तो ये सेविंग अकाउंट होता है। अगला होता है करंट अकाउंट। जो करंट अकाउंट होता है ये बिजनेसमैन के लिए होता है या बड़े कंपनियों के लिए होता है, ये चालू खाता होता है, ठीक है ना। चालू खाता होता क्या है, ठीक, इन <coughs> सॉरी, इस चालू खाते में होता क्या है, चालू खाते में जो हमारा पैसा होता है, ठीक है, वो आप जब मन करे तब निकाल सकते हो, जब मन करे डाल सकते हो पैसा, ठीक है। उसमें हमेशा उस खाता को आप चला सकते हो। ये बिजनेसमैन लोग ज़्यादा करते हैं ताकि उनको पैसे का हमेशा ट्रांजेक्शन लेन देन हमेशा करना होता है, तो वो चालू खाते का प्रयोग करते हैं, ठीक है। तो उनके लिए करंट अकाउंट बहुत ही अच्छा होता है। अगर आप भी चालू खाता का यूज करना चाहते हो, अगर पैसा आपकी बहुत ज़्यादा ट्रांजेक्शन करते हो तो आप चालू खाता का यूज कर सकते हो। और ये चीज़ याद रखें, चाहे आप सेविंग, सेविंग अकाउंट खोलो, चाहे, चाहे सेविंग अकाउंट खोलो, चाहे करंट अकाउंट खोलो, ठीक, दोनों में आपको एटीएम कार्ड मिलेगा, ठीक है। ठीक, अगर आप सिंपल पर्सन हो तो आपको डेबिट मिलेगा, डेबिट कार्ड, और एक स्पेशल पर्सन हो तो आपको क्रेडिट कार्ड भी मिल सकता है, मतलब एक बिजनेसमैन हो तो कार्ड भी मिल सकता है, जिसपे क्या है आपको टेन परसेंट लोन पॉसिबल होता है, तुरंत लोन मिल जाता है, ठीक है ना। ये सब चीज़ें आपको ध्यान में रख के चलना है, ठीक है। अगला देखिए जो इंपॉर्टेंट है वो है रिकरिंग अकाउंट, जिसको बोलते हैं आवर्ती खाता। क्या बोलते हैं? आवर्ती खाता, ठीक है ना। अब देखिए आवर्ती खाता क्या होता है, ये मोस्ट इंपॉर्टेंट बन जाता है आपके एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से। जो आवर्ती खाता होता है, आप गांव में देखोगे कोई साइकिल से आता है, कहता है, कलेक्शन कर आए हुए हैं, कलेक्शन करने आए हुए हैं, ठीक है ना। यानी आप दस रुपया, बीस रुपया, पचास रुपया, सौ रुपया, दो सौ रुपया, तीन सौ रुपया, यानी जितना आपकी औकात है, जि-, जो भी जिस तरीके की आपकी दुकान है, ठीक है ना, वैसे आप पैसा जमा कर सकते हो, ठीक है ना। यानी आप सौ रुपया मंथली जमा करते हो तो टोटल वो तीन हज़ार रुपया महीना, ए, सौ रुपया पर डे जमा करते हो तो तीन हज़ार महीना, यानी आप अकाउंट में बैंक में जमा कर सकते हो, ठीक है ना। तो आवर्ती खाता क्या होता है, एक कलेक्शन होता है, वो लोगों पे एक बैंक भार ना पड़े इसलिए धीरे धीरे बैंक क्या करता है, अपने क-, एजेंट्स के माध्यम से वो पैसा थोड़ा थोड़ा आपको करके पर डे लेते रहता है, ताकि आपको भी टेंशन ना रहे और बैंक को भी टेंशन ना रहे, क्योंकि आपके पास एक बैंक अगर तीन हज़ार देना होता तो आप सोचते हो, और वही सौ सौ रुपया रोज देना हो तो नहीं सोचोगे, ठीक है ना। तो ये आवर्ती खाता होता है, इसकी सीमा आपका सिक्स मंथ से, ये याद रखना है, इसकी सीमा सिक्स मंथ से आपका टेन ईयर तक होता है। ये मोस्ट इंपॉर्टेंट एग्जाम में पूछा है ये क्वेश्चन, ठीक है, छः महीने से दस साल तक होता है, ठीक है। तो आप क्या करोगे, जब ये पैसा आप इसमें जमा करोगे तो आपको ये छः महीने पहले नहीं निकाल सकते हो और छः से दस, दस साल के बीच हो तो ये पैसा नहीं निकाल सकते हो। ये समझो एक तरह से फिक्स डिपॉजिट हो जाता है, यानी पैसा ये फिक्स हो जाता है, आप ये पैसा नहीं निकाल पाओगे। ये बहुत ही इंपॉर्टेंट हो जाता है, यानी ये पैसा नहीं निकल पाएगा आपका, ठीक है। तो ये जरूरी था, ये आवर्ती खाता होता है, आपको यहाँ तक समझ आ ही गया होगा, इसमें कोई दिक्कत नहीं होगा हमको लगता है ऐसा, ठीक है ना। तो ये सारे चीज़ें जो बहुत ही इंपॉर्टेंट थे आपको यहाँ तक हमने समझा दिया, ठीक। अब बहुत सारी चीज़ें हैं, ठीक, और भी हम समझा सकते हैं, लेकिन फिर भी आपका टाइम ज़्यादा हो रहा है इसलिए अब यहाँ रन देते हैं। अगर आपको video pasand aata hai तो मेरे चैनल को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब करके बेल आइकन को दबाना मत भूलिए। मिलते हैं अगले video में इसके नेक्स्ट टॉपिक से, तब तक के लिए धन्यवाद।